Hello everyone, welcome to my channel. तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही सुंदर सा sweater design, जिसे आप किसी भी लेडीज़ sweater, जेंट्स sweater या Baby sweater में बना सकते हैं या किसी भी लेडीज़ कार्डिगन में आप इसे बना सकते हैं और प्रोजेक्ट पे आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। फ्रंट से ये कुछ ऐसा बनता है और बैक साइड से कुछ ऐसा बनता है। टेन रो का आपका ये पैटर्न है। इसमें आपको क्या करना है, एट के मल्टीपल के हिसाब से फंदे लेने हैं, प्लस टू एक्स्ट्रा एज स्टिच फंदे आपको इसमें लेने हैं, मल्टीपल ऑफ एट और टू फंदे जो आप जो एक्स्ट्रा लेंगे। इसे कैसे बनाना है आज मैं आपको बताऊंगी, लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक एंड शेयर कर लें एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो डालूं तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। मैंने इसमें एटीन फंदे डाले हैं, एट के मल्टीपल के हिसाब से सिक्सटीन और प्लस टू एक्स्ट्रा फंदे मैंने इसमें डाले हैं। अब हम अपनी डिज़ाइन की फर्स्ट रो बनाएंगे। फर्स्ट रो को आपको क्या करना है, पहला फंदा आप स्लिप कर लोगे और जो ये पूरी रो है इसे आपको ऐसे ही सीधा बुन के कंप्लीट करना है। ऐसे आप इस रो को यहाँ तक पूरा सीधा बुन के कंप्लीट करोगे। फर्स्ट रो को हमने सीधा बुन के कंप्लीट कर लिया है। अब हम अपनी सेकंड रो बनाएंगे। सेकंड रो में आपको क्या करना है, पहला फंदा आप ऐसे ही स्लिप कर लोगे और जो ये पूरी रो है इसे आपको ऐसे उल्टा बुनना है। ऐसे इस पूरी रो को आप उल्टा बुन के कंप्लीट करना है आपको। यहाँ तक आप इसे उल्टा बुन के कंप्लीट करोगे। सेकंड रो हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम अपनी थर्ड रो बनाएंगे। थर्ड रो में आपको क्या करना है, पहला फंदा स्लिप कर लोगे। अब यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे, धागा आगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। तो जो ये हमारी थर्ड रो है इसे हमें कैसे बनाना है, पहला फंदा जो एज स्टिच वाला है उसे छोड़ के चार फंदे आप सीधे बना लोगे और चार फंदे आप उल्टे बना लोगे। यहाँ तक आपको इसे ऐसे ही कंप्लीट करना है। थर्ड रो हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम अपनी फोर्थ रो बनाएंगे। फोर्थ रो में हमें क्या करना है, पहला फंदा स्लिप करेंगे, धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, धागा आगे, अब यहाँ से हम अपना रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। चार फंदे उल्टे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। तो जो ये हमारी फोर्थ रो है, इसमें हमें क्या करना है, जो फ़र्स्ट के जो ये चार फंदे हैं, इन्हें छोड़ के चार फंदे हम उल्टे बनाएँगे और चार फंदे हम सीधे बनाएँगे। फिर से हमें क्या करना है, धागा आगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। अब जो लास्ट के आपके दो फंदे बचेंगे, धागा पीछे करोगे, एक फंदा आप सीधा बना लोगे, धागा आगे, एक फंदा आप ऐसे उल्टा बना लोगे जो लास्ट का फंदा है। तो जो ये हमारी फोर्थ रो है वो भी कंप्लीट हो गई है। अब हम अपनी फिफ्थ रो बनाएँगे। फिफ्थ रो में हम क्या करेंगे, पहला फंदा स्लिप करेंगे, धागा आगे, दो फंदे उल्टे, एक और दो, दो फंदे उल्टे। अब हम यहाँ से अपना रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। धागा पीछे करेंगे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे, धागा आगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। तो जो ये हमारी फिफ्थ रो है, इसे हमें कैसे बनाना है, जो फर्स्ट के हमारे जो तीन फंदे हैं इन्हें छोड़ के चार फंदे आप सीधे बना लोगे और चार फंदे आप उल्टे बना लोगे। फिर से धागा पीछे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और चार, चार, चार फंदे सीधे। अब लास्ट के जो तीन फंदे बचेंगे, आप क्या करोगे, धागा आगे, दो फंदे आप उल्टे बना लोगे और जो लास्ट का एज स्टिच वाला फंदा है, धागा पीछे करेंगे, उसको ऐसे सीधा बुन लेंगे। तो जो ये हमारी फिफ्थ रो है वो भी कंप्लीट हो गई है। अब हम अपनी सिक्स रो बनाएँगे। सिक्स रो में हमें क्या करना है, पहला फंदा ऐसे स्लिप करोगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे। अब यहाँ से अपना रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। तो जो हमारी सिक्स रो है, फ़र्स्ट के दो फंदे छोड़ के हमें क्या करना है, चार फंदे उल्टे बनाएँगे और चार फंदे सीधे, फिर से धागा आगे करेंगे, चार फंदे उल्टे, दो, तीन, चार चार फंदे उल्टे। अब लास्ट में हमारे चार फंदे बचेंगे, धागा पीछे तीन फंदे सीधे बनाएँगे, धागा आगे, लास्ट का जो एज स्टिच वाला फंदा है उसे आपको ऐसे उल्टा बुनना है। तो जो हमारे सिक्स रो है वो भी कंप्लीट हो गई है। अब हम अपनी सेवन्थ रो बनाएँगे। सेवन्थ रो में एक फंदा स्लिप करोगे, धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, धागा आगे। अब यहाँ से हमें अपना रिपीट पैटर्न स्टार्ट करना है। तो हम क्या करेंगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। तो जो ये हमारी सेवन्थ रो है, ये फ़र्स्ट के जो चार फंदे हैं उन्हें छोड़ के हमें क्या करना है, चार फंदे हम उल्टे बना लेंगे और चार फंदे हम सीधे बना लेंगे। तो फिर से हमें क्या करना है, धागा आगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे, लास्ट के दो फंदे बचे हैं, धागा पीछे, एक फंदा सीधा बना लोगे, धागा आगे, लास्ट का जो एज स्टिच वाला फंदा उसे ऐसे उल्टा बना लोगे। तो जो ये हमारी सेवन्थ रो है वो भी कंप्लीट हो गई है। अब हम अपनी एट्थ रो बनाएँगे। एट्थ रो में हम क्या करेंगे, पहला फंदा स्लिप करेंगे, धागा आगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे। अब यहाँ से हमें अपना रिपीट पैटर्न स्टार्ट करना है। चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे, धागा आगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। तो जो ये हमारी एट्थ रो है इसे हमें कैसे बनाना है, जो फर्स्ट के हमारे तीन फंदे हैं उन्हें छोड़ के चार फंदे सीधे बनाओगे और चार फंदे आप उल्टे बनाओगे। फिर से धागा पीछे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। चार फंदे सीधे, धागा आगे, दो फंदे उल्टे बनाओगे, एक, दो दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, लास्ट का एज स्टिच वाला फंदा को आप ऐसे सीधे बुन लोगे। तो जो ये हमारी एट्थ रो है वो भी कंप्लीट हो गई है। अब हम अपनी नाइन्थ रो बनाएँगे। नाइन्थ रो में पहला फंदा स्लिप करोगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे। यहाँ से अपना रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। चार फंदे आप उल्टे बनाओगे, एक, दो, तीन, चार। चार फंदे उल्टे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। तो जो ये हमारी नाइन्थ रो है उसे हमें कैसे बनाना है, फ़र्स्ट के दो फंदे छोड़ के चार फंदे उल्टे बना लोगे और चार फंदे आप सीधे बना लोगे। धागा आगे करोगे, चार फंदे उल्टे, चार फंदे उल्टे, धागा पीछे, तीन फंदे सीधे बनाओगे, एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, धागा आगे, लास्ट का जो एज स्टिच वाला फंदा है उसे उल्टा बनोगे। तो जो ये हमारी नाइन्थ रो है वो भी कंप्लीट हो गई है। अब हम अपनी टेंथ रो बनाएँगे। टेंथ रो में एक फंदा स्लिप करना है, धागा आगे, चार फंदे उल्टे, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, दो, तीन, चार। तो जो हमारी टेंथ रो है उसे हमें कैसे बनाना है, पहला फंदा जो एज स्टिच वाला है उसे छोड़ के चार फंदे उल्टे बना लोगे और चार फंदे सीधे बना लोगे। तो ऐसे आप इस पूरी रो को यहाँ तक कंप्लीट करोगे। टेंथ रो कंप्लीट होने के बाद ये कुछ इस तरीके से बनेगा। आपको क्या करना है, इस design को आगे कंटिन्यू रखने के लिए फ़र्स्ट रो से टेन रो तक आपको बार बार इसे रिपीट करते जाना है। बड़े पैटर्न में कुछ ऐसा बन के आएगा।